Welcome back to my channel easy Seekh. आज हम rava uttapam बनाए हैं। यह सूजी के साथ बनने वाला हमारा बहुत ही टेस्टी हेल्थी नाश्ता होता है, जिसमें हम कुछ सब्जियों को डालते हैं और कम ऑयल में हमारा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। इस नाश्ता को बनाने में ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत ही इजी तरीके से इनको आप सुबह या शाम बना सकते हैं। यह बनाने में इजी होता है और खाने में टेस्टी होता है। चलिए उत्तपम को बनाते हैं। उत्तपम बनाने के लिए एक बाउल लेंगे, उसमें हम डेढ़ सौ ग्राम सूजी डालेंगे। डेढ़ सौ ग्राम सूजी में तीन से चार आदमी के लिए नाश्ता आराम से तैयार हो जाता है। और इसमें हम चार चम्मच दही डालेंगे। दही डालने से उत्तपम हमारा काफ़ी सॉफ्ट बनता है। और इनको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी डालकर इनको गाढ़ा घोल में बनाकर दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाए। दस मिनट बाद हम चेक करेंगे, पानी सूजी को एब्जॉर्ब कर लिया है और यह काफ़ी थिक हो गया है। इसमें हम चलिए बारीक कटे हुए सब्जियों को डाल देंगे। इसमें हम बारीक कटा हुआ एक शिमला मिर्चा, बारीक कटा हुआ एक प्याज और बारीक कटा हुआ टमाटर और बारीक कटा हुआ दो हरा मिर्चा डालेंगे और इन सबको हम मिक्स करेंगे। अगर आपके पास और सब्जियां हैं तो उनको भी आप बारीक काट कर डाल सकते हैं। और इसमें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इन सबको मिला लेंगे। यह काफ़ी थिक है। उत्तपम हमारा सही से बने उसके लिए इसमें हम कुछ पानी डालेंगे और पानी डालकर एक गाढ़ा घोल बनाएंगे। सब्जियों को इस टाइम डालने पर जब यह रवा के साथ बाद में कुक होता है तो ये क्रंची टेस्ट में होता है। उत्तपम हमारा बहुत ही सॉफ्ट बने उसके लिए इसमें हम छोटा चम्मच के फोर्थ भाग में खाने वाला सोडा डाल देंगे, जिससे इसमें हम दही डाले थे और जब हम सोडा डालेंगे तो यह काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। घोल हम इस तरीके से बनाएंगे कि यह चम्मच से डालने पर ड्रॉप हो जाए। इस तरीके से घोल हमारा उत्तपम के लिए तैयार हो गया है। चलिए इनको हम बनाते हैं। एक तवा लेंगे, तवा को हम गैस पर रख देंगे, उसमें हम कुछ ऑयल डालेंगे और ऑयल को हम तवा पर फैला देते हैं, जिससे जब हम उत्तपम बनाएं तो यह अच्छे से बन जाए और चिपके ना। और इस पर हम एक कलछल घोल को डालेंगे और इनको हम गोल फैला देंगे। इनको हम ज़्यादा पतला नहीं बनाते हैं, कुछ मोटा ही रखेंगे।
क्योंकि यह सूजी है, इनको हम ज़्यादा पतला बना देंगे तो पलटते समय यह क्रैक हो जाएंगे। और इनको हम धीमे आंच पर ढक कर एक मिनट के लिए रख देते हैं। एक मिनट बाद हम देखेंगे ऊपर से ड्राई हो गए हैं। ढक कर रख देने से सूजी हमारा अंदर तक पक जाता है। और ऊपर हम दो तीन बूंद ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हम ऊपर के सरफेस पर चारों तरफ फैला देते हैं और इनको फिर से पलट देंगे। पलटने के बाद ओपन ही इनको फिर से एक मिनट हम धीमी आंच पर सेकेंगे, जिससे यह नीचे से ड्राई रहता है, ऊपर से भी ड्राई हो जाए। जब यह दोनों तरफ से ड्राई और क्रिस्पी हो जाएंगे तब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। उत्तपम हमारे दोनों तरफ से ड्राई क्रिस्पी रहते हैं तो खाने में टेस्टी लगते हैं। उसके लिए हम एक दो बूंद ऑयल डालकर दोनों तरफ से सेक लेते हैं। आप चाहें तो बिना ऑयल के भी इसको बना सकते हैं, लेकिन यह काफ़ी सॉफ्ट होंगे, ड्राई नहीं बनेंगे। इस तरीके से हम दूसरा उत्तपम भी बना लेते हैं और इनको हम ढककर पकने के लिए धीमी आंच पर एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं, जिससे सूजी हमारा अंदर तक पक जाता है और यह ऊपर से भी क्रिस्पी हो और नीचे से भी क्रिस्पी हो। उसके लिए हम एक एक बूंद ऑयल डालकर अच्छे से दोनों तरफ से सेक लेते हैं। इस तरीके से यह हमारा टेस्टी और हेल्थी उत्तपम बनके तैयार हो जाता है। इसको सेकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। यह अंदर तक पके और अच्छे से क्रिस्पी हो, उसके लिए इनको हम धीमी आंच पर ही बनाते हैं। इस तरीके से यह हमारा उत्तपम बनके तैयार हो गया है। यह सूजी के साथ कम तेल में कुछ सब्जियों से मिक्स हमारा टेस्टी और हेल्थी नाश्ता तैयार है। चलिए इनको हम प्लेट में लगाते हैं। इसको आप अपने मनपसंद चटनी के साथ आराम से खा सकते हैं, लेकिन इसके साथ आप मूंगफली की चटनी बनाएं तो काफ़ी टेस्टी लगता है। इस तरीके से यह हमारा rava uttapam तैयार है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, टेस्टी easyrecipe देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।